आइपैड में कैलकुलेटर क्यों नहीं होता है? गलती से डेटल पी लिया तो क्या होगा? दोस्तों अगर आप एक स्मार्टफोन का यूज करते हो तो आप जानते होंगे कि उसमें एक कैलकुलेटर तो आता ही है लेकिन क्या आप यह जानते हैं कि आईपैड में कैलकुलेटर क्यों नहीं आता है तो चलिए जानते हैं दरसल दोस्तों जब iPad को बनाया जा रहा था तब उसके software को बनाने का काम Scott Forstall को दिया गया था और उन्होंने पूरा iPad का software बनाया और उन्होंने उसमें एक calculator आड़ किया जो की iPhone और iWatch के calculator से improve design था और iPad के launch होने के ठीक तीन हफते पहले Steve Jobs ने calculator देखा और वो उन्हें बिलकुल भी पसंद नहीं आया और अब एक नया calculator इतने कम समय में बनाना ना मुम्किन था और iPad की launch date shift करना मुश्किल था तो उन्होंने calculator के बिना ही iPad को launch कर दिया और इसी कारण ही आज तक iPad में calculator नहीं है जिसका प्रयोग हम अकसर हाथ धोने, बैक्टीरिया मारने और सरजरी के समानों को साफ करने के लिए करते हैं लेकिन क्या होगा अगर आप उसी डेटल को पी ले दोस्तों अगर आपने गलती से भी डेटल को पी लिया तो यह बहुत ही खतरनाक साबित हो सकता है क्योंकि डेटल में Cloroxilinol होता है जिसका उप्योग बैक्टीरिया मारने के लिए किया जाता है और अगर आपने इसे पी लिया तो यह आपके Central Nervous System पर अटेक कर देगा जिससे आप अकेला और डिमोटिवेट महसूस करने लगोगे